Hello there, welcome back. मैं हूं Gourav Kabra और आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं अपने यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम करने वाले हैं CFA Level 1 की समरी और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Understanding Income Statements. FRA से ये टॉपिक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है एंड एज यूजुअल हमने जितने भी Summary Videos बनाए हैं ये उसी की तरह एंगेजिंग और आपके काम आने लायक वीडियो है। मेरा हमेशा आपसे एक छोटा सा ही रिक्वेस्ट रहता है कि अगर आप चैनल से जुड़े हुए नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े, क्योंकि इस चैनल पे, हमारे दोनों चैनल्स पे, in fact Gourav Kabra as well as Edutors दोनों चैनल्स पे आपको CFA से रिलेटेड काफ़ी सारा कंटेंट मिलता है। एंड अभी तो हमने प्रण ले रखा है दैट पूरा लेवल 1 का Summary Videos आप सबको अवेल करवाएंगे। So yes, we are on to our way and we will be glad if you join the journey. So अभी शुरू करते हैं अपने uh, आज की इस रीडिंग को, और इस रीडिंग में Understanding Income Statements हम लोग पढ़ रहे हैं। This is extremely important और ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल काफ़ी बड़ी रीडिंग है ये, लेकिन फिर भी समराइज अगर करने गया तो मेरे को ऐसा लग रहा है काफ़ी छोटा हो गया। समरी मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा नहीं है। There are certain technical points which is going to draw your attention. आपको काफ़ी समय लग सकता है उनको समझने में, जैसे कि रेवेन्यू रिकॉग्निशन के कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं या फिर में कुछ अकाउंटिंग के कॉन्सेप्ट्स हैं। अब ऑब्वियसली अगर आपका एक फाइनेंस बैकग्राउंड पहले से है, अगर आप कॉमर्स पहले से पढ़े हो तो आपके लिए ये सारी चीज़ें मैनेजेबल हैं। अगर नहीं पढ़ा है तो you might have to spend a little bit of time here. Nonetheless, everything, every single time और every single minute that you spend here is going to be worthy and उसी को ध्यान में रखते हुए लर्निंग आउटकम ए से शुरुआत करते हैं। लर्निंग आउटकम ए जो है उसमें प्राइमरीली हमें दो चीज़ों को पढ़ना था और वो जो दो चीज़ें हैं उसमें से पहली चीज़ है components of the income statement. जब मैं कंपोनेंट्स ऑफ इनकम स्टेटमेंट की बात कर रहा हूं तो फिर I am talking about revenues here. First point is revenues. So revenues basically क्या है, ऐसे देखा जाए तो चार कंपोनेंट्स है, 1 2 3 and 4। First is revenues, then is expenses, gains and losses and net income. Revenues basically जब भी आप गुड्स एंड सर्विसेज बेचते हैं in the normal course of the business then that is known as revenue. इसको हम सेल्स बोल दें, इसको हम टर्नओवर बोल दें, सारी बातें एक ही हैं। नटशेल में यहाँ पे क्या हो रहा है, नटशेल में ये हो रहा है दैट आपका जो नॉर्मल गुड्स एंड सर्विसेज हैं उसको अगर आप सेल कर रहे हो और वहां से अगर आपका कोई कलेक्शन आ रहा है तो उसे हम कहते हैं रेवेन्यू। अगर मैं अपना एग्जांपल लूं then I am a teacher and CFA Level 1 का अगर मैं किसी भी बच्चे को Video Course ENROLL करवाता हूं तो फिर CFA Level 1 की जो मुझे फीस रिसीव होगी that is going to be considered as my revenue. While on the contrary मैं पार्ट टाइम या फिर कह सकते हैं अपनी इन्वेस्टमेंट्स को स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करता रहता हूं। सो, अगर मैं कोई स्टॉक को बेचता हूं तो वो मेरी रेवेन्यू नहीं होगी because my normal course of business में मैं सर्विस देता हूं, that service is coaching service और ट्यूशन सर्विस जैसा भी आप बोल लें।
बट स्टॉक्स मेरा रोजमर्रा का काम नहीं है, that is something I do on non operational basis, यानी कि वो मेरा नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस नहीं है। सो, इसका मतलब ये है कि आपको समझ के चलना होगा कि जिन गुड्स एंड सर्विसेज में आप नॉर्मली डील करते हैं अगर उनको आप सेल करेंगे तो ही वो रेवेन्यू, अदरवाइज नहीं है। Next up is expenses. Revenues को जनरेट करने के लिए कुछ खर्चे करने पड़ते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं ये आपको वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ, सो ऑब्वियसली इस वीडियो के क्रिएशन को लेकर के फिर एडिटिंग एंड एडिटिंग के बाद में फाइनल फिनिश होकर के यूट्यूब पे आने का there are plenty of cost here. अब वो कॉस्ट छोटे हो बड़े हो जो भी हो, बट कॉस्ट इन्वॉल्व हैं। अब ऐसे कॉस्ट जो होते हैं उन कॉस्ट को हम कहते हैं एक्सपेंसेस। ये रेवेन्यू से लिंक्ड होते हैं, कभी-कभी, कभी-कभी नहीं भी होते हैं। जब रेवेन्यू से लिंक्ड होते हैं तब हम उसे कहते हैं प्रोडक्ट कॉस्ट। जब रेवेन्यू से लिंक्ड नहीं होकर के पीरियड से लिंक्ड होते हैं तब उसे हम कहते हैं पीरियड कॉस्ट। थोड़ी देर में इसके ऊपर में हम चर्चा करेंगे, but yes these are cost which are incurred to make और जनरेट रेवेन्यूज। इसमें एक चीज इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जामिनेशन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, that expenses can be grouped on two basis. Number one by way of nature, number one by way of function. Nature का एग्जाम्पल है डेप्रिसिएशन, फंक्शन का एग्जाम्पल है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। ये काफी इंपॉर्टेंट है और मेरे ख्याल से इस पे एक आपको प्रैक्टिस प्रॉब्लम भी मिल जाएगा। Next up are gains and losses. Now this covers all the non-operating activities जहां पे आपको प्रॉफिट या लॉस हुआ होगा। जैसे मैंने स्टॉक का जो एग्जाम्पल लिया था वो अब यहाँ पे एकदम एप्ट बैठता है। अगर मैंने किसी स्टॉक पे प्रॉफिट कमाया तो उसे मैं यहाँ पे कवर करूंगा in the name of gains, और वहीं पे अगर मुझे किसी स्टॉक में लॉस होगा तो मैं उसे कवर करूंगा एज लॉसेस। सो सीधी सीधी बात है, ये रेवेन्यू में भी नहीं आएगा, एक्सपेंसेस में भी नहीं आएगा, रादर ये आएगा गेन्स एंड लॉसेस। एंड इसके पीछे का जो अंडरलाइंग लॉजिक है वो सिंपल सा लॉजिक है that here we are talking about non operating activities and that is why we are netting off our revenues and expenses in concern to non operating activities, और उन सबको मिला के हम बोल रहे हैं gains and losses. Basically normal course of business के अलावा अगर आप कोई भी तरह से पैसे बनाते हो या गवाते हो तो फिर वो आएगा गेन्स एंड लॉसेस में। And finally we have net income, <clears throat> जिसका फॉर्मूला बहुत सिंपल है, रेवेन्यू में से एक्सपेंसेस माइनस कीजिए, गेन जोड़िए और लॉसेस माइनस कीजिए, you will get your net income. यानी ये बोलना गलत नहीं होगा that net income will comprise of your profits from both normal course of business and also from non-operating activities. So net income will incorporate everything. So these were the components of income statement, which was the first requirement in learning outcome A. The second requirement is about the presentation requirements, and this is very good, very important. Number one, simple single step. Number two is multi-step. अगर मैं single step की बात करूं तो यहाँ पे हम सारे revenues and expenses को एक ही बार में ग्रुप कर देते हैं, और अगर multi step की बात करें तो हम बेसिकली अपने जो एक्सपेंसेस और रेवेन्यूज हैं उनको हम दो भाग में डिवाइड करते हैं। सबसे पहले number one is direct, number two is indirect.
अब जिन बच्चों ने कभी भी अकाउंट्स पढ़ा है अपने लाइफ में, कभी भी कॉमर्स में पढ़ाई की है, कॉमर्स स्ट्रीम से हैं, तो उनको बस ये बता देता हूं कि अगर आप ट्रेडिंग अकाउंट और पीएल अकाउंट अलग-अलग बना रहे हैं, अगर आप ट्रेडिंग अकाउंट और पीएल अकाउंट अलग-अलग बना रहे हैं तो उसे हम कहते हैं मल्टी स्टेप। और अगर आप एक ही फॉर्मेट में पूरा का पूरा पीएल अकाउंट बना रहे हैं जिसमें ट्रेडिंग वगैरह सब इन्वॉल्व है एंड आपने ग्रॉस प्रॉफिट बीच में कभी कैलकुलेट नहीं किया, सो वो एक सिंगल स्टेप हो जाएगा। बेसिकली ग्रॉस प्रॉफिट मैं कह सकता हूं एक मिडिल, अ, सब टोटल है जो कि आपको आपके डायरेक्ट रेवेन्यूज और डायरेक्ट एक्सपेंसेस को माइनस करने के बाद मिलता है। अ, जिनको फॉर्मूला जानना है वो होता है सेल्स माइनस सीओजीएस। सो अगर आप सेल्स माइनस सीओजीएस करके ग्रॉस प्रॉफिट निकालते हैं और उसको शो करते हैं separately in your income statement, then that becomes a multi step format, क्योंकि वहां पे आपने सीओजीएस और बाद बाकी ऑपरेशनल कॉस्ट को डिफरेंशिएट करके दिखाया है, दोनों को सब टोटल बनाई है, so gross profit operating profit show किया है, तब वो मल्टी स्टेप है। और ऐसा अगर कुछ नहीं किया, आपने सीधा ये वाला तरकीब लगाया है, रेवेन्यू में से एक्सपेंस माइनस किया, गेन जोड़ा, लॉस माइनस किया, अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो फिर वो है सिंगल स्टेप मॉडल या single step presentation. So presentation दो तरह की है, सिंगल स्टेप, मल्टी स्टेप। याद रखिएगा, इतना सही याद रखना है कि मल्टी स्टेप में ग्रॉस प्रॉफिट और ऑपरेटिंग प्रॉफिट दोनों दिखाए जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, learning outcome B and C में बात करते हैं। यहाँ पे बेसिकली रेवेन्यू रिकॉग्निशन पे ये सारे कॉन्सेप्ट्स हैं। रेवेन्यू रिकॉग्निशन पे पहला कॉन्सेप्ट जो बहुत सिंपल है वो है accrual method. Accrual method basically एक फंडामेंटल अजम्पशन भी होता है, आपने लास्ट रीडिंग में पढ़ा होगा। तो फंडामेंटल अजम्पशंस जो हैं वो ये हैं कि सर आप रेवेन्यू तब रिकॉर्ड करें जब आपने उसे अर्न किया हो, ना कि जब आपने उस पर कैश रिसीव किया हो। एक बहुत ही सिंपल एग्जांपल अगर मैं दूं तो यहाँ पे जब हम फीस चार्ज कर रहे हैं किसी भी स्टूडेंट से, तो फीस मान लो किसी स्टूडेंट को मैंने कोर्स तो प्रोवाइड कर दिया लेकिन I have not received fees, ठीक है, कोर्स हैज बीन प्रोवाइडेड, ठीक है, and the student has got the rights to watch the course, लेकिन स्टूडेंट ने अभी तक कैश पे नहीं किया। सपोज करो उसकी कुछ पेमेंट्स बाकी हैं। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर मैंने किसी पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में वो कोर्स सेल किया था और फाइनेंशियल ईयर वन में मुझे उसका कैश मिल रहा है, तो मुझे सेल कौन से साल में दिखानी चाहिए? तो इसका जवाब है आपको सेल दिखानी चाहिए जैसे ही आपने अपनी सर्विस प्रोवाइड कर दी। Yes, the year in which course has been provided, that should be the year of revenue recognition. It does not depend on when you have received cash against your services provided. बात समझ में आई? यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं कि आपने जब रेवेन्यू अर्न कर लिया, यानी कि सर्विस प्रोवाइडेड या फिर मैं, मैं कह सकता हूँ गुड्स प्रोवाइडेड, आपने जब ये काम कर दिया तो फिर आपको रेवेन्यू रिकॉर्ड कर देना चाहिए। अब आपको कैश मिला हो या नहीं मिला हो कोई फर्क नहीं पड़ता।
That is what accrual method is saying. Next is disclosure of revenue recognition policies. अब देखो अलग-अलग बिजनेसेस में अलग-अलग रेवेन्यू रिकॉग्निशन के नियम होते हैं। बेसिकली रेवेन्यू रिकॉग्निशन मतलब होता है कि हम सेल्स कब बुक करें, किस टाइम पे बुक करें। तो सबकी अपनी अपनी पॉलिसीज हो सकती है, बट it is extremely important कि रेवेन्यू रिकॉग्निशन पॉलिसीज का डिस्क्लोजर दिया जाए। ये डिस्क्लोजर अगर आप ढूंढना चाहते हैं तो आपको नोट्स टू फाइनेंशियल स्टेटमेंट में मिलेगा। Then third point comes revenue recognition as per converse standards of IASB and FASB. This is very important area, but unfortunately, just because this is a summary video, बहुत ज़्यादा इलोंगेटेड एरिया था वो, उसको यहाँ पे स्किप किया गया है। सेल्फ रीड करने के लिए आपको यहाँ पे रिकमेंडेशन है। सो रेवेन्यू रिकॉग्निशन वाला जो कॉन्वर्स स्टैंडर्ड वाला एरिया है जरूर से एक बार पढ़ें। Next up is learning outcome D. Well, talking about learning outcome D here, then we are going to deal in two things. Number one, general principles. Number two, specific issues. अगर हम जनरल प्रिंसिपल्स की यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे हम प्राइमरीली तीन मुद्दों पे बात करेंगे, matching concept, periodic and inventory methods. Again, जिनका अकाउंट से बैकग्राउंड है, अकाउंट्स पढ़ी हुई है, उनको यहाँ कुछ भी टफ नहीं लगेगा, जिनको नहीं पढ़ा उनको समझने की दरकार है। मैचिंग कॉन्सेप्ट जो है वो बेसिकली ये बताता है कि आप जिस साल रेवेन्यू रिकॉर्ड कर रहे हो उस रेवेन्यू से संबंधित एक्सपेंसेस उसी साल रिकॉर्ड कीजिए। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं कोई प्रोडक्ट बना रहा हूं और प्रोडक्ट में सपोज करो मैंने दो सौ रुपए का खर्चा किया है प्रोडक्ट बनाने का, लेकिन एट द ईयर एंड वो प्रोडक्ट बिका नहीं और वो अभी भी मेरे फिनिश्ड गुड्स में पड़ा हुआ है। सो यहाँ पे ये बात समझने की है कि आपने जो खर्चा किया है उसके अगेंस्ट आपको कोई रेवेन्यू अभी आपने रिकॉर्ड ही नहीं किया है। सो बेसिकली ये खर्चा इस साल रिकॉर्ड करना आपको नहीं चाहिए। ये खर्चा तब ही रिकॉग्नाइज होगा जब आपने इसके अगेंस्ट या इसके आ, मैं कह सकता हूँ साथ साथ रेवेन्यू रिकॉग्निशन भी की है। सो बेसिकली बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जिस साल आपने रेवेन्यू रिकॉग्नाइज की उसी साल उसका खर्चा रिकॉग्नाइज कीजिए, नहीं तो आप मैचिंग कॉन्सेप्ट को बेसिकली ब्रीच कर दोगे। Next up is periodic cost. बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। There are certain cost which are associated with period not with product. Best example would be rents. ठीक है, आप प्रोडक्ट बनाओ या ना बनाओ रेंट तो लगेगा, तो जैसे ही आपका पीरियड ओवर तो आपका रेंट लग गया। सो, ऐसे में इन खर्चों को हम कहते हैं पीरियोडिक कॉस्ट, और इनको तब के तब एक्सपेंस कर देना चाहिए जब पीरियड खत्म हो जाए। आपको इस चीज का वेट नहीं करना कि मेरा प्रोडक्ट बिका कि नहीं बिका, टाइम निकला आपको इसको रिकॉर्ड करना है। Last one is inventory methods, जिसपे ऑब्वियसली एक पूरी सेपरेट रीडिंग आती है, तो इसलिए यहाँ पे कुछ भी डिटेल्स कवर्ड नहीं है, जस्ट कुछ मेथड्स के नाम है जैसे कि फीफो है, लीफो है, वेटेड एवरेज कॉस्ट मेथड है और स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन है। मैं फिर रिपीट कर दूं कि इन्वेंट्रीज पे एक सेपरेट पूरी रीडिंग है, इसलिए यहाँ पे डिटेल्स कवर करना जरूरी नहीं है, एंड ना बुक में है और ना इस समरी वीडियो में भी मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ।
Next up is specific issues. Specific issues में जैसे डाउटफुल डेट्स हैं, इनके लिए क्या करें? जब हमारा लॉस हो तभी हम अपना खर्चा रिकॉर्ड करें बुक्स में, या फिर में हमको यहाँ पे कर देना चाहिए डाउटफुल डेट्स के लिए पहले से प्रोविजन। तो देखो जवाब बहुत सिंपल है, अगर आपने कोई सेल की है एंड आपको उस सेल के बदले ऐसा लग रहा है कि हो सकता है आपका डेटर कुछ पैसा आपका डुबा दे, तो नियम मैचिंग कॉन्सेप्ट का आप लगाइए। और मैचिंग कॉन्सेप्ट ये बोलता है कि अगर कोई आपने सेल की है तो उससे कॉरस्पॉन्डिंग जो एक्सपेंसेस हैं, जो लॉसेज हैं, उसको रिकॉर्ड कीजिए सेम ईयर में। सो बेसिकली जैसे ही आपने सेल किया और अगर आपको लग रहा है कि यार ये पैसे हो सकता है डूब जाएं, तो आप एक्चुअली उसके लिए प्रोविजन बना सकते हैं, जिसे हम कहते हैं provision for bad and doubtful debt. So that you can do. So if you are making that provision, तो वो एकदम ओके है, and you should actually provide for that, uh, uh, what to say, for that loss, uh, well in advance revenue recognition के दौरान ही। Now this is also, uh, in line with conservatism और prudence concept, which is obviously not covered here, लेकिन फिर भी जिन्होंने पढ़ा है उनके लिए ये चीज रिलेट करना आसान होगा। सो ये एक डाउटफुल डेट के केस में होता है। The same thing happens for warranties as well. For example, मैं एक लैपटॉप मैन्युफैक्चरर हूँ, तो मैं जब लैपटॉप बेचूंगा तो बेस्ड ऑन प्रोबेबिलिटी एनालिसिस मुझे समझना चाहिए that what is the chance of a warranty claim, and उसके बेसिस पे मुझे वारंटीज के प्रोविजन भी रिकॉर्ड कर देने चाहिए इनकम स्टेटमेंट में in the same year when I am recognising my revenue. Got the point? यानी कि अब एक्चुअल में वारंटी क्लेम आए नहीं आए कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे प्रोवाइड तो करना चाहिए for warranties at in the year of revenue recognition. And then we have two methods discussed for depreciation. Number one is straight line method, everybody knows about it. Number two is declining balance method, which is also popularly known as WDV method in India. Uh, लेकिन ये दोनों मेथड्स पे भी अगेन एक प्रॉपर सेपरेट रीडिंग आने वाली है, एंड that is why इस चीज को यहाँ पे ना बुक में कवर किया गया है और ना ही इस वीडियो में। आगे बढ़ते हैं। Next up is learning outcome E, जहां पे बहुत ही इंपॉर्टेंट मैटर्स के बारे में बात है। पहला मैटर है non recurring items. Now non recurring items में आपको नंबर वन पॉइंट यहाँ पे देखने को ये मिलता है कि बिजनेस का वो हिस्सा जिसको आपने डिसकंटिन्यू कर दिया है, यानी कि डिसकंटिन्यूड ऑपरेशंस, उनको किस तरह हम अपने बुक्स में प्रेजेंट करें। मैं समझाता हूं कैसे। सपोज करो आई हैव अ फैक्ट्री, ठीक है, और वो फैक्ट्री में मैं सोप या ऐसे बोल सकते हैं मेरे पास दो फैक्ट्रीज हैं, ठीक है, my company's name is supposedly anything, suppose करो दार्जिलिंग सोप कंपनी। तो अब ऐसे में अगर मान लो मेरी कंपनी का नाम है दार्जिलिंग सोप कंपनी, मेरी कंपनी दो फैक्ट्रीज चलाती है, उसमें से एक फैक्ट्री में बनती है सोप्स और एक फैक्ट्री में बनती है शैम्पूज, ठीक है। अब मान लो मैंने डिसाइड किया कि नहीं यार मुझे सोप्स नहीं बनाना, उसमें मेरे को कोई मार्जिन भी नहीं है, कोई प्रॉफिट भी नहीं है, so let's close this down. So जब मैंने सोप्स को बंद किया तो ये हो गया डिसकंटिन्यूड बिजनेस।
अब डिसकंटिन्यूड हो गया, लेकिन सपोज करो आपने जब डिसकंटिन्यू किया तब भी दो या तीन महीने का आपको रेवेन्यू रिकॉग्नाइज यहाँ पे करना है, ठीक है। सो अब यहाँ पे कॉन्सेप्ट ये आता है कि अब ये जो दो तीन महीने का आपका रेवेन्यू या प्रॉफिट या लॉस जो भी है उसको कैसे दिखाया जाए, बिकॉज अगर आपने इसको अलग से डिफरेंशिएट करके नहीं दिखाया तो फिर हो सकता है लोग अगले साल भी ये उम्मीद लगाएं कि आपके सोप बिजनेस से आपको प्रॉफिट या लॉस कुछ होगा। However, you want to keep it very clear by way of presenting discontinued operations in a separate way so that आपके जितने भी users हैं उनको ये information मिल जाए कि बॉस हमारा ये business discontinue हो गया, so don't expect these figures to be repeated again in the future years. Got the point? तो उसी चीज को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे जो discontinued operations होते हैं उनको सेपरेटली शो किया जाता है इनकम स्टेटमेंट में। सेपरेटली शो करने का मतलब है हम लोग दिखाते हैं प्रॉफिट या loss from discontinued business. And अब ये आता कहाँ है ये समझना बहुत जरूरी है। ये ऐसे लिखते हैं प्रॉफिट या लॉस फ्रॉम डिसकंटिन्यूड बिजनेस। अब ये आता कहाँ है, बहुत सिंपल है। आप पहले जैसे अपना इनकम स्टेटमेंट बनाते हैं वैसे बना लीजिए, नेट इनकम तक पहुंच जाइए from your continuing operations. Obviously जब आप नेट इनकम तक पहुंचे हैं तो आप आफ्टर टैक्स बेसिस पे ही पहुंचे होंगे। अब आपको क्या करना है, जब आप डिसकंटिन्यूड ऑपरेशंस का प्रॉफिट या लॉस इसमें दिखाओगे तो उसको भी नेट ऑफ टैक्सेस शो कर देना, ठीक है। आपका नेट ऑफ टैक्सेस ही कंटिन्यूड ऑपरेशन आप शो कर दोगे जिसको हम नेट इनकम कहते हैं, और बाद में आप पीएल फ्रॉम डिसकंटिन्यूड ऑपरेशंस अलग से एक सेपरेट आइटम या एक सेपरेट लाइन में शो करोगे, and that should be after tax basis. So this is how you present discontinued operations, extremely important, and this information should be given to your users, इसलिए ये ऐसा होता है। लेकिन ये सेम काम अनयूजुअल और इनफ्रीक्वेंट आइटम्स के साथ में नहीं होता, जिसे हम एक्सेप्शनल आइटम्स भी कहते हैं। इन आइटम्स में ऐसा कुछ भी नहीं होता, these are shown as a regular part of your continuing operation, अलग से प्रेजेंटेशन करने की दरकार नहीं होती है। नॉन रिकरिंग आइटम्स के लिए मैं आपको बता दूं, मैंने जितना आपको बताया वो ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट सारा पॉइंट्स बता दिया, लेकिन if you want to read it even further तो आपको एक बार अपने रेफरेंस बुक से इसको ढंग से पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये थोड़ा ट्रिकी एरिया है and you might require a little bit of grip here. So ये और पढ़िएगा, बट यस जो मेन मैटर है वो मैंने आपको बता दिया है। सो इस समरी को समरी के तौर पे ही लीजिएगा। एंड वैसे आज की क्लास में मैंने शुरुआत में ये बातें बोली नहीं, लेकिन अब बोल देता हूँ जो यहाँ तक देख रहे हैं इस वीडियो को कि पहला ये वीडियोस ऑब्वियसली उनके काम आने वाला है जो लोग प्रिपरेशन कर चुके हैं, बस समरी के लिए वीडियोस देख रहे हैं। So obviously this is fruitful, and अगर आपको ये हमारा काम अच्छा लग रहा है तो अभी भी मौका है, लाइक ज़रूर कीजिए इस वीडियो को। एंड इसके अलावा जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं इस सोच के साथ कि चलो एक बार ये देख लेते हैं बाद में प्रिपेयर कर लेंगे, I am not stopping them, but you should be wary of the fact that we are going very speedy, काफ़ी स्पीड में जा रहे हैं, and this is because this is a summary video. So उस चीज़ को आप एक्नॉलेज करते हुए चलिएगा, ठीक है। I am not stopping you from reading from here, but read it with your own what to say Your own, uh, discretion. Yes, that's the word. Okay, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Changes in accounting policies and estimates की बात करते हैं। बहुत सिंपल है, क्रक्स में मैंने बातें लिख दी हैं। अगर आप अकाउंटिंग पॉलिसीज में बदलाव करते हैं, यानी कि आपने कोई मेथड बदला है, जैसे आप डेप्रिसिएशन पहले एसएलएम पे करते थे, अब आपका मन हो रहा है डब्ल्यूडीवी पे करेंगे, या फिर आप इन्वेंट्री वैल्यूएशन करते थे फीफो पे, अब आपका मन हो रहा है लीफो पे करेंगे। Whenever you change your accounting methods which are also known as accounting policies, then that have to be applied retrospectively. When I talk about retrospective effect, तो इसका मतलब ये है कि आपको जो इफेक्ट दिखाना होगा वो प्रायर ईयर्स में भी रीस्टेट कर करके दिखाना होगा। आपको ये मानना होगा कि ये इफेक्ट आज से नहीं बहुत पहले से है, जब से मशीनरी है तब से है, या फिर जब से इन्वेंट्रीज है तब से है, एंड प्रायर सारे स्टेटमेंट्स को रीस्टेट करना पड़ेगा एंड रेट्रोस्पेक्टिव एप्लीकेशन दिखाना होगा। However, the same is not true for accounting estimates. Now, what are estimates? Estimate होते हैं जब आप एसएलएम यूज करते हैं तब आप एक रेट मेंशन करते हैं, correct? SLM at the rate 10% या WDV at the rate 10%। तो आप जो भी रेट मेंशन करते हैं वो रेट बेसिकली एक अकाउंटिंग एस्टिमेट होती है। थैंकफुली इन एस्टिमेट्स में बदलाव लाने से वो प्रोस्पेक्टिव एप्लीकेशन होता है, उसके लिए रेट्रोस्पेक्टिव एप्लीकेशन की दरकार नहीं होती। एंड फाइनली अगर आप प्रायर पीरियड में कोई गलती करके आए हैं और आप उस एरर को सुधारना चाहते हैं तो you can obviously do that. इससे आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को आपको रीस्टेट करना पड़ेगा। So that was about, uh, learning outcome E. आगे बढ़ते हैं लर्निंग आउटकम एफ के बारे में, जहां पे हम बात कर रहे हैं operative and operating and non operating items पे। तो उसमें मैं बता दूं आईएफआरएस उसके बारे में कोई खास आपको मेंशन नहीं करता, there is no distinction mentioned in IFRS. So basically कोई आइटम ऑपरेटिंग है या फिर नॉन ऑपरेटिंग है, इसका डिसीजन आप अपने जजमेंट से लीजिए। अगर आपको लगता है that any particular item is related with the normal course of business then it is operating, अगर लगता है नहीं है तो वो नॉन ऑपरेटिंग नेचर का हो जाएगा। वहीं पे यूएस गैप में सीधा सीधा कहा है कि अगर आप गुड्स एंड सर्विस के प्रोडक्शन या फिर डिलीवरी से संबंधित बात कर रहे हो तो वो ऑपरेटिंग होगा, अदरवाइज बाद बाकी जितने भी आइटम है वो नॉन ऑपरेटिंग हो जाएंगे। ये भी कोई बहुत ज्यादा लॉजिकल तो नहीं है, लेकिन फिर भी जो मेंशन किया है कम से कम ऑपरेटिंग एक्टिविटी और नॉन ऑपरेटिंग एक्टिविटीज को कम से कम डिफरेंशिएट करके बताया गया है। आईएफआरएस में ऐसा कोई डिस्टिंक्शन दिया हुआ ही नहीं है। So this is one such thing. Next up is disclosure on net basis. ये यहाँ पे बात बोली गई है कि आप चाहो तो अपनी इन्वेस्टिंग आइटम्स और फाइनेंस एक्टिविटीज को इनको आप नेट बेसिस पे शो कर सकते हो, जैसे कि नेट इंटरेस्ट एक्सपेंस को दिखाया जा सकता है। यानी कि अगर आप चाहो तो अपना interest expense minus interest income जो है वो आप कर सकते हो, लेकिन ये काम करना तभी अलाउड है जब फाइनेंसिंग या इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज ये हो, और उस समय आप नेट बेसिस पे इसको प्रेजेंट कर सकते हैं।
Learning outcome G and H में आ जाते हैं। These are important learning outcomes where we are reading about basic EPS and diluted EPS. मैं पहले ये डिस्क्लेमर दे देना चाहता हूं कि कोई भी समरी वीडियो में प्रैक्टिकल्स कवर नहीं करता मैं, बिकॉज फिर वो समरी नहीं रहेगी। इसलिए यहाँ पे मैं आपके लिए रूल सेट ला रहा हूँ कि किस तरह हम ईपीएस को कैलकुलेट करते हैं, भले ही वो बेसिक ईपीएस हो या डाइल्यूटेड ईपीएस हो, and you can see the steps here. Number one, आपको सबसे पहले ये कंसिडर करना है कि आपकी कैपिटल स्ट्रक्चर किस तरह की है, सिंपल है या कॉम्प्लेक्स है। बेसिकली कॉम्प्लेक्स कैपिटल स्ट्रक्चर वो होता है जहां पे आपकी कोई पोटेंशियली डाइल्यूटिव सिक्योरिटीज हो आपके पास में, जैसे और साधारण शब्दों में कहूं तो convertible securities. So basically if you have convertible securities in your portfolio और in your balance sheet, then you will also need to calculate diluted EPS. अगर नहीं है कोई कन्वर्टेबल तब कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, तब आप बेसिक ईपीएस से काम चलाइए। तो यहाँ पे बेसिकली पोटेंशियली डाइल्यूटिव सिक्योरिटीज जो हैं उनको हम कंसिडर नहीं करते because we are talking about basic EPS here. Basic EPS का फॉर्मूला दिया हुआ है, टेक नेट इनकम, उसमें से प्रेफर्ड डिविडेंड्स माइनस कर दीजिए एंड नीचे weighted average number of shares outstanding निकाल लीजिए। अब मैं बता दूं ये वेटेड एवरेज कैलकुलेट करना अपने आप में एक प्रैक्टिकल है और पूरा ईपीएस कैलकुलेट करना भी अपने आप में एक प्रैक्टिकल है। So be prepared for lots of practical problems and lots of I would say practice here. डरिएगा मत प्रैक्टिस से, जरूर प्रैक्टिस कीजिएगा, एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज्यादा हाई हैं। Third point which I think is very important, which makes the problem actually a little complex, वो ये है कि स्टॉक स्प्लिट्स और स्टॉक डिविडेंड्स का किस तरह से हम एप्लीकेशन करेंगे when we will be calculating EPS. तो भाई उसको रिट्रोस्पेक्टिव मानेंगे, यानी कि बिगनिंग ऑफ द ईयर से उसको हम लोग इफेक्ट देंगे। ये बात समझने की है। गॉट द पॉइंट? आगे बढ़ते हैं। Next up is diluted EPS. Diluted EPS का अगर आप फॉर्मूला देखेंगे तो it is net income plus interest after tax करके ऐड किया गया है और यहाँ पे स्टार लगाया गया है, इसका मतलब ये सिर्फ कन्वर्टेबल पोर्शन वाला जो इंटरेस्ट है उसको ऐड किया गया है। Similarly you are deducting your total preference dividend but adding back the preference dividend which is belonging to the convertible preference shares. तो यहाँ पे काफी सारी यहाँ एडजस्टमेंट हो रही है। I can not give you full idea, but आपको डिविडेंड ईपीएस के बारे में अगर थोड़ा सा भी आइडिया पहले से है तो I am sure कि आपको रिकलेक्शन करने में यहाँ पे फायदा हुआ होगा। एंड नीचे obviously weighted average number of shares and convertible shares, we are assuming that all the convertibles are being converted into equity shares, and if that happens then that is going to be reflected in the denominator section. Okay, number two, number two point talk about कि यहाँ पे डाइल्यूटिव सिक्योरिटीज को हम कंसिडर करेंगे, कोई नई बात नहीं है। और स्टॉक ऑप्शंस के केस में हम ट्रेजरी मेथड यहाँ पे यूज करते हैं। बेसिकली वहाँ पे जो नेट शेयर्स एडेड हम लोग के डिनोमिनेटर में रहते हैं वहाँ पे number of shares created from exercising options तो हम लेते ही हैं, और साथ ही साथ हम लोग ये अज्यूम करते हैं कि जो ऑप्शंस एक्सरसाइज किए गए होंगे वहां से जो आपको पैसे मिले हैं उन पैसों से हमने अपने ही शेयर्स को रीपर्चेज कर लिया। सो टेक्निकली आप जब शेयर्स एडेड करोगे तो उसमें से कोई एक आइटम माइनस भी होगा, छोटा सा, वो वो वाला आइटम होगा जो आप अज्यूम करोगे that you have repurchased from your, uh, proceeds that you have received from the options. So इस तरह से हम लोग कैलकुलेट करते हैं diluted EPS. And finally last two learning outcomes are learning outcome I and J. Common income statement क्या होता है या कॉमन साइज इनकम स्टेटमेंट क्या होता है, बहुत सिंपल है। अगर मैं एक बहुत लार्ज कंपनी को अगर एक बहुत स्मॉल कंपनी से कंपेयर करूंगा, ठीक है, तो दोनों का कंपैरिजन देख करके ऑब्वियसली आप हो सकता है बायस डिसीजन दो। जैसे कि एग्जांपल, अगर लार्ज कंपनी है उसका 2000 करोड़ का प्रॉफिट है, ठीक है, एंड स्मॉल कंपनी का सिर्फ 20 करोड़ का प्रॉफिट है। अब ऐसे में मैं बोलूंगा which one is a better company, तो आप बोलोगे large company is better. But इस तरह से काम नहीं होता। We need to check the efficiency, we need to check the potential, we need to check lot more parameters. तो उनको चेक करने के लिए सबसे पहले हमको इनका जो फर्क है ना वो खत्म करना पड़ेगा। वो फर्क है साइज का, और इस साइज को खत्म करने के लिए हम बनाते हैं कॉमन साइज इनकम स्टेटमेंट्स, जहां पे हम सारे इनकम स्टेटमेंट आइटम्स को वैल्यू में नहीं रिप्रेजेंट करके परसेंटेज ऑफ रेवेन्यू मेंशन करते हैं। यानी कि अगर आप रेवेन्यू को खुद को मेंशन करोगे तो उसको लिखोगे 100%, COGS को लिखोगे मे बी 80%, 60%, 40%, जो भी जैसा भी आएगा। सो बेसिकली सारे आइटम्स को रेवेन्यूज के नजरिए से देखना है और परसेंटेज टर्म्स में समझाना है। इसके अलावा ऑब्वियसली ऐसा करने से आपकी कंपनी की जो साइज का इफेक्ट है वो रिमूव हो जाएगा। इनकम स्टेटमेंट में इंपॉर्टेंट रेशियोज हैं GP margin, NP margin and operating margin. बहुत ही सिंपल है। You need to take your profits in the top and you need to take sales in the denominator multiplied by 100 all the time. So that is how you calculate income statement ratios. And finally OCI items total ये चार आइटम्स हैं और इसको प्लीज रट्टा मार लीजिए, ये लेवल 2 में मे भी काम आएगा, पर अभी के तौर पे आपको सिर्फ याद रखना है कि which transactions are actually OCI transactions as per both IFRS and US GAAP, ठीक है। तो ये दोनों के हिसाब से आपके OCI items हैं, OCI transactions हैं, तो आपको इनको मास्टर करना चाहिए, इसको याद करना चाहिए। So that is it. I think yes, the video is over and thank you for watching this video. आपको definitely channel को subscribe करने को consider करना चाहिए अगर आपको हमारा काम अच्छा लग रहा है। Like, share and comment on this video, and most importantly if you are looking for some important, uh, links such as video course को कैसे enroll करना है या फिर subject specific video course को कैसे enroll करना है, then you can definitely check the links in the description below or you can contact us on this WhatsApp number to know more about our courses. So that's it. Uh, आज के लिए फिर इतना ही रखते हैं एंड मिलते हैं अगले वीडियो में जब एक और FRA की रीडिंग को मैं आप सबके सामने समराइज करूंगा। That's it, I will see you, bye bye, take care and पढ़ाई करते रहिए।